हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं Anju Yadav, learn with India 2024 के ऑनलाइन क्लास में आप सभी का स्वागत करती हूं। दोस्तों दोस्तों वर्तमान समय में हम लोग BPSC TRE 3 और 4 को टारगेट करके कंप्लीट जीके और जीएस के प्रश्नों को देख रहे हैं। यह प्रश्न एनसीईआरटी और एससीईआरटी आधारित प्रश्न है और जो जीके और जीएस के प्रश्न हैं सब सब्जेक्ट वाइज प्रैक्टिस कराया जा रहा है। आज हम लोग पॉलिटी के प्रैक्टिस सेट नंबर दो को देखेंगे। इससे पहले इसका एक इसका और वीडियो चला गया है और और सब्जेक्ट के कुछ वीडियो जा चुके हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी या आप चैनल पर विजिट करके आप देख सकते हैं। जो ये प्रश्न है PRT six to eight, TGT PGT, STET, CTET paper two, जहां पर सब्जेक्ट के रूप में एसएसटी पूछी जाती है, उन सभी परीक्षाओं के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण क्लास है। और ये क्लास वन डे एग्जाम, जहां भी वन डे एग्जाम होते हैं जिसमें Gk Gs के प्रश्न पूछे जाते हैं, उन सभी परीक्षाओं के लिए ये रामबाण सिद्ध होगा क्लास। दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, साथ साथ लाइक शेयर और कमेंट जरूर करिएगा। दोस्तों, आप लोग पीडीएफ की मांग कर रहे थे तो आप लोग पीडीएफ के लिए मेरे मेरे Telegram channel से जुड़ करके आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। मेरे Telegram channel का नाम है लर्न विथ इंडिया ऑफिशियल। इस पर जाइए और वहाँ से डेली बेस पे अपना पीडीएफ प्राप्त कर लीजिए। चलिए दोस्तों, अपने पहले प्रश्न की तरफ चलते हैं। प्रश्न नंबर एक है, किस देश ने दोहरी नागरिकता का सिद्धांत स्वीकार किया है? संयुक्त राज्य अमेरिका ने, ऑस्ट्रेलिया ने, भारत ने, उपरोक्त में से एक से अधिक, इनमें से कोई नहीं। तो संयुक्त राज्य अमेरिका एक ऐसा देश है जहां पर दोहरी नागरिकता स्वीकार किया गया है। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। यहाँ पे थोड़ा मिसप्रिंट हो गया है, यहाँ पे ए होगा। संयुक्त राज्य अमेरिका में दोहरी नागरिकता का सिद्धांत स्वीकार किया गया है। अमेरिका में शासन व्यवस्था का स्वरूप संघीय है, जिसके अंतर्गत केंद्र और प्रांतों की सरकारों के मध्य शक्तियों का विभाजन किया गया है तथा केंद्र तथा एवं प्रांत के द्वारा लोगों को अलग अलग नागरिकता प्रदान की जाती है। प्रश्न नंबर दो है, संविधान के 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंग अंगीकृत किए जाने के साथ संविधान के कौन सा प्रावधान तुरंत लागू कर दिए गए? नागरिकता का प्रधान प्रावधान, चुनाव संबंधी प्रावधान, अंतरिम संसद संबंधी प्रावधान, उपरोक्त में से अधिक, इनमें से कोई नहीं। तो संविधान के 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को जब अंगीकृत किया गया, इसके साथ साथ नागरिकता का प्रावधान भी लागू कर दिया गया, चुनाव संबंधी प्रावधान भी लागू कर दिया गया और अंतरिम संसद संबंधी प्रावधान भी लागू कर दिया कर दिया गया। इसलिए इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर डी सही होगा।
इससे और संबंधित जो प्रश्न बनने वाले हैं उसको देख लेते हैं। भारतीय संविधान के उद्देशिका में उल्लेख किया गया है कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत के लोगों द्वारा संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित किया गया। इस दिन नागरिकता चुनाव इस दिन नागरिकता चुनाव, अंतरिम संसद, स्थायी संक्रमणकालीन आदि उपबंधों को लागू कर दिया गया, जबकि संविधान के शेष उपबंध 26 जनवरी 1950 को प्रभावित हुए। इस तरह प्रश्न नंबर दो का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। प्रश्न नंबर तीन है, प्रश्न नंबर तीन है, भारतीय संविधान के अनुसार जीवन का अधिकार एक है, धार्मिक, मौलिक, राजनीतिक, उपरोक्त में से एक से अधिक, इनमें से कोई नहीं। तो भारतीय संविधान के अनुसार जीवन का अधिकार एक मौलिक अधिकार है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। जीवन का अधिकार अनुच्छेद 21 के अंतर्गत भारतीय संविधान में एक मौलिक अधिकार है। उच्चतम न्यायालय ने अनुच्छेद 21 की व्यापक व्याख्या करते हुए स्थायी आवास और निजता का अधिकार आदि को भी जीवन के अधिकार के रूप में मौलिक अधिकार माना है। प्रश्न नंबर चार है, प्रेस की स्वतंत्रता किस अधिकार में निहित है? कार्य और सुरक्षा, कार्य सामग्री, सुरक्षा, संघ बनाने की स्वतंत्रता, भाषण की स्वतंत्रता, उपरोक्त में से एक से अधिक, इनमें से कोई नहीं। तो प्रेस की स्वतंत्रता भाषण की स्वतंत्रता में निहित है। संविधान, भारतीय संविधान में स्पष्ट रूप से प्रेस की स्वतंत्रता का उल्लेख नहीं है, लेकिन पेपर मिल्स बनाम भारत संघ मामले 1960 में उच्चतम न्यायालय ने स्पष्ट किया कि अनुच्छेद उन्नीस एक क में प्रदत्त वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में ही प्रेस की स्वतंत्रता निहित है और प्रेस को साधारण नागरिक से अलग विशिष्ट अधिकार प्राप्त नहीं है। अतः प्रेस की स्वतंत्रता संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक क के अंतर्गत शामिल है। प्रश्न नंबर पाँच है, भारत का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? भारत का मुख्य न्यायाधीश, भारत का राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, उपरोक्त में से एक से अधिक, इनमें से कोई नहीं। तो भारत का संवैधानिक अधिकार अध्यक्ष राष्ट्रपति होता है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष राष्ट्रपति होता है। भारत के संविधान के अनुच्छेद तिरपन एक के अनुसार संघ की कार्यपालिका की शक्ति भारत राष्ट्रपति में निहित होगी। एक बार और देख लेते हैं, भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष राष्ट्रपति होता है। संविधान के अनुच्छेद तिरपन एक के अनुसार संघ की कार्यपालिका की शक्ति राष्ट्र में निहित होगी और वह इसका प्रयोग संविधान के अनुसार स्वयं अपने या अपने अधीनस्थ अधिकारियों द्वारा करेगा। अनुच्छेद तिरपन दो के अनुसार राष्ट्रपति संघ के सशस्त्र बलों का सर्वोच्च, यहाँ पे सर्वोच्च होगा, सर्वोच्च मंडल होता है, कमांडर होता है। प्रश्न नंबर छह है, भारत में महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, संघ का वित्त मंत्री, उपरोक्त में से एक से अधिक, इनमें से कोई नहीं। तो भारत में महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर एक के अनुसार राष्ट्रपति उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति होने की योग्यता रखने वाले किसी भी व्यक्ति को भारत का न्यायवादी नियुक्त कर सकता है। महान्यायवादी को भारत के राज्य क्षेत्र के सभी न्यायालयों में शनि देने का अधिकार है, शनि देने का अधिकार है।
मतलब सभी न्यायालयों में योगदान दे सकते हैं। यह भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है तथा इसके वेतन एवं भत्ते आदि का निर्धारण राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। इसे भी मैं बताती हूँ। महान्यायाधि महान्यायवादी को भारत के राज्य क्षेत्र महान्यायवादी को भारत के राज्य क्षेत्र के सभी न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार होता है। भार, यह भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है। इसके वेतन एवं भत्ते आदि का निर्धारण राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। प्रश्न नंबर सात है, राष्ट्रपति का अध्यादेश कितनी अवधि के लिए लागू रहता है? नौ माह, छह माह, तीन माह, उपयुक्त में से एक से अधिक, इनमें से कोई नहीं। तो राष्ट्रपति का अध्यादेश छह माह के लिए लागू रहता है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अनुच्छेद 123 के अनुसार राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति दी गई है। राष्ट्रपति इस शक्ति का प्रयोग उसे उस समय करता है जब संसद का कोई सदन, एक सदन अथवा दोनों सदन ना हो। राष्ट्रपति द्वारा जारी अध्यादेश छह माह के लिए लागू रहता है, परंतु संसद के सत्र प्रारंभ होने के छह सप्ताह के अंदर यदि अध्यादेश को स्वीकार करने का प्रस्ताव पारित हो जाता है तो यह अधिनियम बन जाता है। प्रश्न नंबर आठ है, मंत्रिपरिषद में शामिल नहीं है कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री, स्वतंत्र प्रभार मंत्री, उपयुक्त में से एक से अधिक, इनमें से कोई नहीं। तो मंत्रिपरिषद में शामिल कैबिनेट मंत्री भी है, राज्य मंत्री भी है और स्वतंत्र प्रभार भी है, तो इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ई होगा। मतलब इसमें से जो तीनों है ये तीनों शामिल है। इस प्रश्न में उत्तर मतलब नहीं पूछा है तो इसलिए ऑप्शन नंबर ई सही होगा। मंत्रिपरिषद में प्रधानमंत्री, कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री, राज्य मंत्री, स्वतंत्र प्रभाव, उप मंत्री सम्मिलित होते हैं। अनुच्छेद पचहत्तर एक क के अनुसार मंत्री परिषद में मंत्रियों की कुल संख्या प्रधानमंत्री सहित लोकसभा के कुल सदस्यों का पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए। इसे इक्यानवे संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के द्वारा जोड़ा गया। प्रश्न नंबर नौ है नौ है, एक वर्ष में सांसद कम से कम कितनी बार बैठक, सांसद कम से कम कितनी बैठक की आवश्यकता होती है? तीन बार, एक बार, चार बार, उपरोक्त में से एक से अधिक, इनमें से कोई नहीं। तो एक वर्ष में संसद कम से कम कितनी बैठक आवश्यक होती है? तो इनमें से कोई नहीं होगा। संविधान के अनुच्छेद पचासी के अनुसार राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों को अधिवेशन आहूत करेगा, किंतु उसके एक सत्र की अंतिम बैठक तथा अगले सत्र की प्रथम बैठक के बीच छह माह का से अधिक अंतराल नहीं होना चाहिए। एक वर्ष में कम से कम दो सत्रों का आयोजन किया जाना आवश्यक होता है। प्रश्न का उत्तर यही है कि कम से कम दो सत्रों का आयोजन होना आवश्यक है। भारत की संसदीय परंपरा में एक वर्ष में सामान्यतः तीन सत्रों का आयोजन किया जाता है, जो निम्न है। बजट सत्र फरवरी से मई तक चलता है, मानसून सत्र जुलाई से सितंबर तक चलता है और शीतकालीन सत्र नवंबर से दिसंबर तक चलता है। तो इस तरह प्रश्न एक वर्ष में कम से कम दो बार सत्रों का आयोजन किया जाना आवश्यक है। प्रश्न नंबर दस है और आज का अंतिम प्रश्न है, लोकसभा का आम चुनाव कब हुआ? उन्नीस सौ चौवन में, उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ पचास में, इनमें से एक से अधिक, इनमें से कोई नहीं। तो लोकसभा का पहला चुनाव उन्नीस सौ बावन में ईस्वी में हुआ था, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। लोकसभा का प्रथम चुनाव चुनाव 25 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से 21 फरवरी उन्नीस सौ बावन तक लगभग चार माह तक, चार माह तक चला। इसमें चार सौ नवासी स्थान के लिए चुनाव हुए थे, उन्यासी नहीं नवासी स्थान के लिए चुनाव हुए थे और जीवी मावलंकर लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष चुने गए थे। दोस्तों, इस तरह मेरा पूरा कंप्लीट हुआ। यदि दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट करके ये भी बताइएगा मेरा सेशन कैसा रहा। एक बार और याद दिला दूं कि आप लोग यदि पीडीएफ प्राप्त करना चाह रहे हैं तो Telegram channel से जुड़ करके पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं।